हेलो एंड नमस्ते, welcome to ETC online. आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले Class 10th के जितने भी चैप्टर्स हैं उन सबके author's के नाम याद रखने की सबसे ज़्यादा ईजी ट्रिक। और सच बता रहा हूँ, अगर इस वीडियो को आपने एक या दो बार देख लिया तो आपको सारे चैप्टर के सारे author's के नाम याद हो जाएंगे। सो चलिए बिना देरी के हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो देखिए, चैप्टर का जो author है वो हम लोगों से पूछा जाता है, ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है और कभी-कभी जो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आता है उसमें भी पूछा जाता है। सो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द थीफ स्टोरी, पहला चैप्टर। इसमें हरी सिंह और अनिल मेन कैरेक्टर है, उन दोनों के बीच में एक बॉन्ड होता है। तो कौन है इसका author? रस्किन बॉन्ड। और थीफ स्टोरी, हरी सिंह और अनिल के बीच में एक बॉन्ड है, Ruskin Bond. A question of trust, यहाँ पे अ क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट दो कनिंग थीव्स की स्टोरी है। कनिंग मतलब चालाक, टू कनिंग थीव्स। सो कौन है इसका author? विक्टर कैनिंग। कनिंग से याद रखना कैनिंग। मिडनाइट विजिटर, अब मिडनाइट में मतलब आधी रात में कौन आते हैं? रॉबर्स आते हैं, मतलब रॉबर्स यानी डाकू आते हैं। तो इसका author कौन है? Robert Arthur. Robbers arrive, Robert Arthur, arrive से अर्थर। भोली, भोली के अब्बा का नाम क्या था? रामलाल। भोली का अब्बा तो के ए अब्बास, के ए अब्बास, भोली याद हो गया। फिर book that save the earth, अब book that save the earth, उसमें अर्थ को किसने बचाया था? मदर गूस, जो कि क्लेवर बुक थी, तो Claire Boyko, clever book Claire Boyko. Fog, fog and sand, मतलब दोनों मैच करते हैं, फॉग और सैंड, तो सैंड से कार्ल सैंडबर्ग। द ट्रीज, अब ट्रीज में हम लोग फॉरेस्ट के बारे में बात करें, ट्रीज के बारे में बात करें, तो जो फॉरेस्ट होता है वो रिच होता है ट्री से, मतलब उसमें ट्रीज बहुत सारे होते हैं, तो Adrienne Rich, the trees rich with tree, Adrienne Rich. Mijbil the otter, अब इसमें मिजबिल द ऑटर, यहाँ पे एक जुओलॉजिस्ट था जिसने ऑटर्स को पहली बार नाम दिया था लुट्रिगेल पर्सपिसिलेटा मैक्सवेली। तो कौन है इसका author? Gavin Maxwell. Dust of snow, यहाँ पे स्नो की बात करें और स्नो फ्रॉस्ट से मैच करता है, तो स्नो का हो गया Robert Frost. Same with fire and ice, ice ये भी फ्रॉस्ट, फ्रॉस्ट मतलब भी वही होता है ना, छोटे छोटे बर्फ के कण, तो Robert Frost. Dust of snow Frost मतलब रॉबर्ट फ्रॉस्ट, और फायर एंड आइस का भी रॉबर्ट फ्रॉस्ट। फिर आता है अ लेटर टू गॉड। अब देखिए पूरे चैप्टर का टाइटल याद करते हैं, लेटर का एल, गॉड का जी, तो इसे रिवर्स ऑर्डर में करते हैं जी एल, जी एल फ्योन्टेस। तो अ लेटर टू गॉड का कौन है? G L Fuentes. Letter to God, तो इसे रिवर्स ऑर्डर में करते हैं। How to tell wild animals, इसमें क्रोकोडाइल के बारे में बताया गया। क्रोकोडाइल कहाँ रहता है? वेल में रहता है, कुएं में रहता है। सो क्रोकोडाइल से आ गया कैरोलिन, वेल से आ गया Wells. How to tell wild animals का कौन है? Caroline Wells. The proposal, Lomov और नतालिया दो मेन कैरेक्टर्स होते हैं, हमेशा लड़ते रहते हैं और दोनों एक दूसरे को हमेशा चेकमेट करना चाहते थे, हराना चाहते थे, इसलिए द प्रपोजल का कौन है? एंटन चेखव। चेकमेट चेकमेट करना चाहते थे लोमोव और नतालिया, तो Anton Chekhov. Tiger in the zoo, अब टाइगर इन द जू में जो टाइगर होता है उसके पास लेस फ्रीडम होती है, तो Leslie Norris. Tiger in the zoo, Leslie Norris. The ball poem, ball poem में जो बॉय है वो बहुत ही ज़्यादा सैड मैन होता है। अच्छा मैन तो यहाँ पे मैंने ऐसे ही बता रखा है, सैड होता है बहुत ही ज़्यादा। सो बॉल पॉम में boy very sad man John Berryman. Boy से राइम करा जॉन और वेरी सैड मैन होता है तो Berryman. Tale of Custard the dragon, dragon den में रहता है, हमेशा चिल्लाते रहता है ना, dragon, the dragon cried for a nice safe cage. Cage को डेन बोलते हैं, डेन मतलब गुफा होता है, वैसे केज को नहीं बोलते लेकिन डेन मतलब गुफा होता है। तो ड्रैगन डेन में रहता है, गुफा में रहता है। तो पायरेट का कर दिया नाश ऑगडेन नैश। तो डेन से याद रखेंगे ऑगडेन, और उसने ड्रैगन ने पायरेट को खा लिया था ना, नाश हो गया था उसका, Nash, Ogden Nash. Amanda, Amanda हमेशा अपने लिए फ्रीडम चाहती थी, एक बर्ड की तरह। कौन सा बर्ड? रॉबिन की तरह। रॉबिन एक बर्ड होता है, तो रॉबिन क्लैन। अमेंडा का और author कौन है, पोइट कौन है? Robin Clan. Footprints without feet, यहाँ पे साइंटिस्ट का नाम होता है ग्रिफिन। ग्रिफिन, इसमें से फिन हटा देते हैं, ग्रिफिन में से फिन। फिन ये फिश का एक बॉडी पार्ट होता है, और फिश कहाँ रहती है? वेल में रहती है, तो H G Wells. Footprints without feet, H G Wells. Madam rides the bus, main character कौन है मैडम राइड्स द बस में? वैली। वैली एम आई होती है, तो इसकी जो author है वो भी है वैली कन्नन। फिर आता है टी फ्रॉम आसाम। अब इसमें दो मेन कैरेक्टर होते हैं, प्रांजल और राजवीर। राजवीर के पास में बहुत सारा डेटा रहता है आसाम के बारे में, तो आसाम से ले लेंगे आरूप, मतलब आसाम के ए से आरूप कुमार, और डेटा होता है राजवीर के पास दत्ता। तो Rajveer knew lot of data about Assam, तो आसाम से आ गया आरूप कुमार और डेटा से आ गया दत्ता। सो आरूप कुमार दत्ता। ये हो गए हमारे जितने भी चैप्टर्स हैं उन सबके author's के नाम। आई होप आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लग जाइए जोर शोर से एकदम तैयारी के साथ, और हाँ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी भला हो जाए। और हाँ जाते जाते एक और इंपॉर्टेंट बात, इस चैप्टर की पीडीएफ आपको ETC online Telegram चैनल से भी मिल जाएगी, वहां पे भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत सारे सैंपल पेपर्स, बहुत सारे क्वेश्चन, स्टडी मटेरियल आपको वहां से मिल जाएगा। तो ETC online टेलीग्राम चैनल पे जरूर आप विजिट करिए सारे स्टडी मटेरियल्स डाउनलोड करने के लिए। चलिए मिलते हैं इसी तरह और किसी मजेदार वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए have a good day, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।